नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं धनु राशि जून 2023 का महीना कैसा रहेगा आपके लिए। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के बटन पर क्लिक कीजिए ताकि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सकें। दोस्तों, धनु राशि वाले के बारे में हम बताएंगे कि आपका वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा, आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, आपका करियर, भाग्य एवं व्यापार कैसा रहेगा। इसके साथ हम ये भी बताएंगे विद्यार्थियों के लिए कैसा रहेगा जून का महीना, आपका प्रेम प्यार, वैवाहिक जीवन इत्यादि कैसा रहेगा। तो दोस्तों, चलते हैं वीडियो की ओर। धनु राशि के बारे में, धनु राशि के मालिक हैं देवगुरु बृहस्पति और देवगुरु बृहस्पति जून 2023 में धनु राशि वालों का स्वास्थ्य कैसा रहेगा। धनु राशि वाले व्यक्ति अपने खाने पीने पर ध्यान दें, ज़्यादा ऑयली चीज़ें न खाएं और आपको पेट से जुड़ी हुई समस्या हो सकती है। इसके बाद धनु राशि वाले विद्यार्थियों के लिए कैसा रहेगा जून 2023 का महीना। पंचम भाव होता है आपकी पढ़ाई लिखाई का और पंचम भाव के मालिक हैं मंगल ग्रह और मंगल ग्रह आपके एट हाउस में स्थित हैं। और आप जानते हैं कि कुंडली में एट हाउस अच्छा नहीं माना जाता और मंगल ग्रह अच्छी पोजीशन में भी नहीं है और मंगल के साथ शुक्र भी विराजमान है। तो यहाँ पर विद्यार्थियों की जो पढ़ाई लिखाई है ज़्यादा अच्छी नहीं रहेगी। जून का महीना आपके लिए आपकी पढ़ाई से जुड़े समस्या उत्पन्न कर सकती हैं। इसके बाद धनु राशि वाले व्यक्तियों का प्रेम प्यार कैसा रहेगा जून 2023 में। आपका प्रेम प्यार अच्छा रहेगा। आप इस महीने काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक होने वाले हैं, रोमांटिक देखे जा सकते हैं। आपके पार्टनर आपसे बहुत ही ज़्यादा खुश रहेंगे, आप बहुत ही ज़्यादा अपने पार्टनर को प्यार देंगे। इसके साथ थोड़ा सा आप अपने वाणी पर नियंत्रण रखें, क्योंकि आप कुछ ऐसा शब्द बोल सकते हैं कि जिससे कि सामने वाले पर्सन को बुरा लग सकता है। अगर आप मिलने का प्लान बनाएं, वो सामने वाले व्यक्ति आ रहे हैं मिलने और आप अचानक कुछ बोल देते हैं तो हो गए सामने वाला फिर से जिस रास्ते से आया है उसी रास्ते से पीछे मुड़ जाता है। इसलिए आप थोड़ा सा अपने बोलने पर कंट्रोल करें और कोशिश करें कि सामने वाले पर्सन को बुरा न लगे, निराशा ना हो।
इसके साथ हम बात करेंगे धनु राशि वाले व्यक्तियों का वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा जून 2023 में। सेवंथ हाउस होता है वैवाहिक जीवन का और सेवंथ हाउस के मालिक हैं बुध ग्रह, और बुध ग्रह आपके पंचम भाव में है, फिर आपके सिक्स हाउस में जाएंगे, उसके बाद सेवंथ हाउस में जाएंगे। तो यहाँ पर आपको क्या फल, क्या रिजल्ट देंगे। 8 जून से 24 जून के बीच आपका वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं रहेगा, इसलिए आप अपने वैवाहिक जीवन पर विशेष ध्यान दें, क्योंकि आपके अपने पार्टनर के साथ मतभेद हो सकता है। वहीं बात की जाए धनु राशि वाले व्यक्तियों का जून 2023 के महीने में आपका भाग्य, करियर और आपका व्यापार कैसा रहेगा। तो भाग्य स्थान के मालिक बनते हैं आपके सूर्यदेव, और सूर्यदेव 16 जून को सेवंथ हाउस में और प्रथम घर में दृष्टि डालेंगे। 16 जून के बाद आप जो भी खरीदना चाहते हैं तो आप खरीद बेच सकते हैं, क्योंकि 16 जून के बाद आपका भाग्य बहुत ही अच्छा रहेगा। 16 जून के पहले वही काम करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। इसके साथ आप कहीं भी पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, गाड़ी, वाहन, प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो ले सकते हैं, क्योंकि 16 जून के बाद आपका भाग्य आपके साथ रहेगा। और अगर आप अपने घर में कोई शुभ कार्यक्रम, मांगलिक कार्यक्रम करवाना चाहते हैं तो करवा सकते हैं। ये समय आपके लिए बेहद ही अच्छा रहेगा। वहीं बात की जाए करियर की, तो करियर के मालिक बनते हैं बुध ग्रह, और बुध ग्रह आपके पंचम भाव में है, तो यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। आप जिस क्षेत्र में काम करते हैं, जहाँ भी आप जॉब करते हैं, तो वहाँ आप, आपका काम बहुत अच्छे तरीके से चलेगा। आप पूरे मन से अपने काम को करेंगे तो लोग आपकी प्रशंसा करेंगे, आप आपके मान सम्मान को और भी ज़्यादा बढ़ाएंगे। लेकिन आपको थोड़ा सा अपने जॉब में और भी ज़्यादा फोकस करना है इस समय, क्योंकि ये समय बहुत ही ज़्यादा अच्छा चलेगा तो आपको सपोर्ट भी मिलेगा। आपके जो बॉस हैं आपको बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट करेंगे। लेकिन 8 जून को बुध ग्रह सिक्स हाउस में जाएंगे। आप जानते हैं सिक्स हाउस कुंडली का अच्छा नहीं माना जाता, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा पॉलिटिक्स से बचकर रहना है, बहस से बचकर रहना है, किसी से आपका वाद विवाद ना हो, कोई लड़ाई झगड़ा ना हो। वहीं बात की जाए आपका व्यापार कैसा रहेगा धनु राशि वाले व्यक्तियों का, तो 24 जून के बाद 24 जून के बाद आपका व्यापार बहुत ही अच्छा रहेगा। आपको अपने व्यापार में ग्रोथ देखने को मिलेगा। इसके साथ आपको अपने व्यापार में बहुत ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा। आपसे नए नए कस्टमर जुड़ सकते हैं। कस्टमर आपसे बहुत ही खुश होकर जाएंगे और आप अपने व्यापार में कुछ चेंजेस भी ला सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।